हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं लिब्राज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the fool and touching one another. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में एक फ़िज़िकल कनेक्ट, एक फ़िज़िकल इंटीमेसी, एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं देखिए बहुत एक्शन, इनिशिएटिव्स आप लेते हुए नहीं दिख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत आपकी केयर फ्री सी एनर्जीज़ हैं। आप फ्यूचर के बारे में ज़्यादा नहीं सोचना चाह रहे हैं, ज़्यादा नहीं प्लानिंग करना चाह रहे हैं, जैसे चीज़ें आ रही हैं आप वैसे ही उनको लेना चाह रहे हैं। फिर से देखिए एक केयर फ्री सी एनर्जीज रह रही हैं और इन द प्रोसेस कहीं इमेच्योर तरीके से भी कुछ लिब्राज चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए मिड मई के लिए यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक इमेजिनरी, एक ड्रीमी से वर्ल्ड में आप रह रहे हैं जहाँ पे आप ख्वाब देख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि बहुत ज़्यादा अपने Partner के लिए इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं। लेकिन देखिए नाइट ऑफ कप्स का भी कार्ड कहता है concrete actions, concrete you know steps जो भी आप चाह रहे हैं, जिसको लेकर भी एक सपना आप देख रहे हैं, उसी से रिलेटेड लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए सबके लिए यहाँ पे भी डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन नाइट ऑफ कप्स के नीचे लिमिटेशन का कार्ड कहता है कि कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, और देखिए ये रिस्ट्रिक्शंस भी सबके लिए डिफर कर सकती हैं।
कुछ के लिए हो सकता है सोसाइटी, रिलीजन, फैमिली की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस हैं, लिमिटेशंस हैं, और कुछ के लिए देखिए आपका ही लिब्रास थॉट प्रोसेस थोड़ा सा नेगेटिव रह सकता है किसी चीज़ को लेकर, या फिर नेगेटिव बिलीफ सिस्टम रह सकता है, जिसकी वजह से कहीं देखिए आप ख्वाब देख रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, आप चाहत रख रहे हैं, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स उस तरीके से नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए एंड में के लिए यहाँ पे अलोननेस का कार्ड कहता है कि एक अकेलापन आप महसूस कर सकते हैं, एक मिसिंग फीलिंग रह सकती है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी जो भी लिमिटेशंस, जो भी रिस्ट्रिक्शंस आ रही थी आपके एक्शन इनिशिएटिव्स लेने में, उन्हीं को ही आप ओवरकम कर रहे हैं, उन्हीं को ही आप बहुत ही करेजियसली, बहुत ही बोल्डली डील करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी, बहुत एक विल पावर, बहुत एक डिटर्मिनेशन अपनी ड्रीम्स, अपनी चाहत के लिए रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखते हैं लिब्रास की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फैमिली। और देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे सब लिब्रास के Partner के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि आपके साथ ही लिब्रास आपके Partner फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कहीं लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, कहीं कॉन्क्रीट रियलिस्टिक चीज़ें चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि फैमिली की इंटरफेरेंस, फैमिली की इन्वॉल्वमेंट है। तो देखिए फिर से थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। और उसी से ही रिलेटेड कहीं देखिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि छोटे-छोटे इनिशिएटिव्स उनकी तरफ से हो सकते हैं, वो आपको मैसेज कर सकते हैं, फ़ोन कॉल कर सकते हैं, एक प्यार मोहब्बत भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टू ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं मैरिज की बात करता है, कहीं इंगेजमेंट की बात करता है, लॉन्ग टर्म की बात करता है, बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस करने की बात करता है, इमोशनल होने की बात करता है, सेंटिमेंटल होने की बात करता है, और कुछ ऐसा ही आपके Partner के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखिए लुकिंग वन अनदर का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों के लिए वो आपकी तरफ देख रहे हैं, आपके ऊपर अगेन मैं कहूँगी डिपेंडेंट हो रहे हैं, या फिर आपकी तरफ से कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स चाह रहे हैं। और आपके लिए हमने देखा लिब्रास की मिड मई तक कहीं आप भी बहुत you know एक सपने बुन रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स उस तरीके से नहीं ले रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए द टॉवर का कार्ड कहता है कि बहुत एक इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन आपके Partner महसूस कर सकते हैं, या फिर किसी भी चीज़ को अगर उन्होंने बहुत सप्रेस किया था, कुछ लिब्रास के Partner के लिए गुस्सा हो सकता है, कुछ के लिए प्यार हो सकता है, उसका एक सडन वेंट आउट हो सकता है और बहुत एक उथल पुथल अपसाइड डाउन एनर्जीज में वो रहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए नरिशमेंट का कार्ड कहता है उनको ऐसे लग सकता है कि इस Relationship के लिए या फिर आपके लिए उन्होंने कहीं अपनी हेल्थ को इग्नोर किया, अपने आप को इग्नोर किया और कहीं वो अपने ऊपर फोकस करना चाह रहे हैं। जो भी चीज़ें ठीक नहीं हैं या फिर जो भी चीज़ें उनको परेशान कर रही हैं उनको वो let go करना चाह रहे हैं और कहीं देखिए अपनी वेलबींग पे, अपनी हेल्थ पे वो ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे टॉवर का कार्ड भी कहता है लिब्रास की हो सकता है आपके Partner हेल्थ रिलेटेड इश्यूज देख रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि ये सब लिब्रास के Partner के लिए एप्लीकेबल ना हो, कुछ के लिए हो। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि इसी Relationship की वजह से या फिर उनकी पर्सनल लाइफ में कोई चीज़ है जिसकी वजह से वो मेंटली बहुत अपसेट हैं और कहीं हेल्थ भी इफ़ेक्ट कर रही है और वो अपनी हेल्थ पे फोकस करना चाह रहे हैं। ओवरऑल के लिए फिर से देखें तो देखिए बहुत एक उथल-पुथल, बहुत एक डिस्टर्बिंग सी एनर्जीज़ में आपके Partner में एंड में रह सकते हैं। और नरिशमेंट का कार्ड कहता है कि कहीं you know अपनी वेलबींग, अपनी हेल्थ पे अगेन वो ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और अब देखते हैं लिब्रास की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो मई मंथ के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है मिस्टिकल यूनियन, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लग रहा है कि भाई आप लोगों का यूनियन पॉसिबल ही नहीं है, आप लोग शायद कभी भी नहीं मिल पाएंगे या फिर कभी भी हमेशा के लिए साथ नहीं हो पाएंगे। और शायद इसीलिए देखिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि एक डिटैचमेंट किसी लेवल पे लाना चाह रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ आइडियाज़ भी आपके माइंड में आ रहे हैं कि कैसे चीज़ों को बेटर करें। यहाँ पे कॉन्टम्पलेशन का कार्ड भी एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है, डीपर लेवल पे बहुत एक गहरी सोच में भी जाने की बात करता है, एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही इस Relationship में भी रहता हुआ दिख रहा है। शायद इसीलिए देखिए द सन रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक हैप्पीनेस है, एक जॉय है, एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रह रही है। या मैं कह सकती हूँ कि इसी खुशी, इसी जॉय को पूरी तरीके से आप लोग एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे क्रूसिबल का कार्ड कहता है कि आप लोग हमेशा के लिए अगेन एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, लेकिन इसी से ही related queen of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि कुछ कॉन्क्रीट स्टेप्स या तो आप नहीं ले रहे हैं या फिर कॉन्क्रीट लेवल पे, रियलिस्टिक लेवल पे कुछ खास नहीं हो रहा है।
और देखिए इसीलिए शायद साथ होते हुए भी एक दूसरे का साथ आप लोग नहीं महसूस कर पा रहे हैं। इस कार्ड को भी अगर आप देखें लिब्रास, तो इसमें दो बर्ड्स हैं, वो साथ हैं, लेकिन एक बर्ड क्योंकि पिंजरे में है तो फिर से देखिए साथ होते हुए भी साथ नहीं है। और आपके लिए भी यही दिख रहा है कि आप दोनों में से कोई एक अपनी ही लिमिटेशंस, अपनी ही रिस्ट्रिक्शंस में है जिनको नहीं तोड़ पा रहे हैं। जैसे कि इस कार्ड में ये चिड़िया पिंजरे से बाहर नहीं निकल पा रही है और इसीलिए देखिए फिर से साथ नहीं हो पा रही है। तो देखिए बहुत हद तक लिब्राज हमारे ही हाथ में होता है इन लिमिटेशंस, इन रिस्ट्रिक्शंस को तोड़ना। और अगर ये लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस आप दोनों या फिर जो भी महसूस कर रहे हैं वो तोड़ पाएंगे तो जो एक यूनियन आप लोग चाह रहे हैं वो भी पॉसिबल होगा। और देखिए वैसे भी मैंने हमेशा कहा है कार्ड्स गाइडेंस के लिए होते हैं, तो इस रीडिंग से भी आप गाइडेंस लेके कैसे चीज़ों को बेटर करें उस पर अगर आप फोकस करेंगे तो एक बेटर एनर्जीज़ आप अपने Relationship के लिए ला पाएंगे। नहीं तो देखिए यहाँ पे कार्ड्स यही कह रहे हैं कि साथ होते हुए भी एक साथ आप लोगों का नहीं रहता हुआ दिख रहा है, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे चीज़ें नहीं होती हुई दिख रही हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए मई 2022 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।